Hello everyone, welcome to GATE Academy. तो स्टाफ सिलेक्शन कमीशन की जूनियर इंजीनियर पोस्ट के लिए जो कैलेंडर है वो आउट हो गया है और डेट क्या आई है, नवंबर आई है, है ना। तो अभी आज से हम देखें तो चार महीने हमारे पास बचते हैं, जुलाई, अगस्त, सितंबर और अक्टूबर, चार महीने। नवंबर में सपोज एंड तीस नवंबर के आसपास, बीस नवंबर के आसपास या फोर्थ वीक ऑफ नवंबर में यदि एग्जाम है तो नवंबर का जो मंथ रहेगा वो हमारा रिवीजन का रहेगा। तो देखा जाए तो चार महीने अपने पास प्रिपरेशन करने के लिए। यदि आप एक साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं तो अभी आपको बूस्ट करने की नीड है। आप नंबर ऑफ क्वेश्चंस लगाइए, नंबर ऑफ पीवाईक्यूज लगाइए अलग अलग एग्जाम के, और अपने आप को पॉलिश करिए, क्योंकि एक साल में आपके पास कंटेंट तो रेडी हो चुका है, अब आपको जस्ट पॉलिश की जरूरत है और उसके लिए आपको नंबर ऑफ क्वेश्चंस लगाने होंगे, प्रैक्टिस करना होगी जितनी आप कर सकते हो। और जो बच्चे अभी एडवर्टीजमेंट देखने के बाद चाह रहे हैं कि सर अब हम प्रिपरेशन करना है, चार महीने का समय, अभी भी निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि चार साल इंजीनियरिंग में हमने दिए हैं या तीन साल डिप्लोमा में हमने दिए हैं, तो कुछ तो पढ़ा ही है हमने, है ना। हम यहाँ पर रिकॉर्डेड कोर्स लेकर के आ रहे हैं, आपके लिए सभी कंटेंट प्रोवाइड किया गया, सारे सब्जेक्ट है, technical, non technical, objective, conventional, सभी टाइप की प्रिपरेशन, सभी टाइप का कंटेंट इस कोर्स में अवेलेबल है। और इस कोर्स का प्राइस जो है वो है पंद्रह सौ रुपये और ये कुछ ही दिनों के लिए, तो बहुत कम समय हमारे पास बचा हुआ है। रिकॉर्डेड कोर्स है ये, है ना। ये कोर्स जो है वो रिकॉर्डेड फॉर्म में, लाइव रिकॉर्डेड है, मतलब ये हम ऑलरेडी पढ़ा चुके हैं लाइव फॉर्म में, और उसी की recording GATE academy live app पर आपको एक्सेस दिया जाएगा यदि आप कोर्स परचेस करते हैं तो पंद्रह सौ रुपये में। तो बिल्कुल भी देर ना करते हुए कल से ही अपनी प्रिपरेशन को स्टार्ट करिए, क्योंकि कॉम्पिटिशन तगड़ा है, बहुत सारे बच्चे दो दो तीन तीन साल से प्रिपरेशन कर रहे हैं। यदि आप अभी प्रिपरेशन करना स्टार्ट कर रहे हो तो बिल्कुल भी निराश होने की जरूरत नहीं है, क्योंकि अभी भी आप, आप चार महीने के जो टाइम है वो भी सफिशिएंट होता है पढ़ने के लिए। सफिशिएंट कब होगा? जब आप हर दिन इस तरीके से मानोगे कि कल एग्जाम है तो सफिशिएंट है। और ये कोर्स जो है रिकॉर्डेड फॉर्म में, तो चाहे जब आपकी जब भी नींद खुल जाए, जब आप उठा करके पढ़ सकते हो। आपको लग रहा है सुबह पढ़ना है, सुबह पढ़ सकते हो। आपको लग रहा है रात में तीन बजे तक पढ़ना है, बिल्कुल पढ़ो, रिकॉर्डेड फॉर्म में अवेलेबल है। कन्वेंशनल, नॉन कन्वेंशनल, मतलब कन्वेंशनल ऑब्जेक्टिव आपका, टेक्निकल, नॉन टेक्निकल, सब कुछ है इस कोर्स में पंद्रह सौ रुपये में। तो बिल्कुल भी देरी मत करो, GATE ACADEMY की लाइव ऐप या GATE ACADEMY की वेबसाइट से आप परचेस कर सकते हो। कल से ही प्रिपरेशन स्टार्ट करो, क्योंकि हर एक एक दिन इंपॉर्टेंट है।